हेलो हेवरीवान गुड बॉर्निंग कैसे हो आप लोग तो आज की व्लॉग के शुरुवात हो रही है सीधा मेरी किचन से तो भी सुबा के साड़े दस बच रहे हैं और मैं आ गई थी नाश्टा बनाने के लिए तो आज नाश्टे में हमारे यहां बन रहा है आलू की स्टफिंग वाले ब्रेड पकॉड़ा तो काफी दिनों बाद बना रही हूँ क्योंकि गर्मी में इतना हैवी ब्रेकफस्ट अच तो यह जो स्टफिंग में बनाई है पियानी की आलू की पिछी बनाई है भरने के लिए उसमें मैंने बहुत जादा कुछ एड़नी किया है सिंपल से मसाले आड़ किये हैं मतलब बहुत ही जटपट वाले मेरे आज स्टफिंग वाले ब्रेड पकॉड़ा बन रहे हैं तो आ अच्छे से मिक्स करके मैंने स्टफिंग को तयार कर लिया है अब मैं एके करके सभी ब्रेड में स्टफिंग को अच्छे से फिल कर लूँगी और साथ ही आप देख रहे होगे मैंने पास में ही एक अलग से डोंगे में मैंने थोड़ा सा बैटर तयार कर लिया है तो जो मैं ये स्टफिंग वाली ब्रेड मैंने तयार की है ना उसको मैं इस बैटर में अच्छे से डिप करके इनको फ्राई कर लूँगी और ये जो मैंने बैटर तयार किया है इसमें भी मैंने कुछ बेसिक से मसाले ही डाले हैं जैसे नमक, मेश, धनिया पाउडर और थोड़ी सी खाने की जरोतनी पड़ती क्योंकि एक बंदा हद से हद एक या दो ही खा पाएगा तो काफी ज़्यादा हैवी हो गए थे बलकि हमें तो इनको खाने के बाद में दुपहर को अच्छे से भूग भी नहीं लगी लंच भी नहीं किया किसी ने प्रॉपर ली बस इसलिए बना करनी है तो मैं नाश्टा कर लेती हूँ फिर उसके बाद सीधा मैं आप लोगों से रूम में मिलती हूँ तो यहां ब्रेट पकॉड़ा बनके मेरे रेडी हो चुके हैं तो सबसे पहले मैं बच्चों को सर्फ कर रही हूँ तो ब्रेट पकॉड़ा का मैं आदे आदे पीसेज में कट का लिए उपर से थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया है क्योंकि चाट मसाला उपर से डाल दोगे ना अगर आप तो इसका फलेवर बहुल अच्छा आता है साथ ही मैं थोड़ा सा केचप दे दिया है तो बच्चों को breakfast कराने के बाद में मैं सीधा room में आ गई हूँ क्योंकि आज मुझे करनी है अपने bedroom की cleaning तो आप लोग को पता है कि डेली का मेरा जो routine है काफे ज़दा busy रहता है और खास तोर पे जब से अमी की classes अगरा start हुई है न तो आप ये समझ लीजिए साड़े 11-12 तो धूल भी काफी आ जाती है room में तो मैंने सोचा कि अभी मैंने शार तो ले लिया है तो सूकी dusting का तो मतलब नहीं बैठता है धूल मिटी में तो मैंने सोचा कि गीले कपड़े से मैं dusting कर लेती उससे धूल भी नहीं उड़ेगी और अच्छे से मेरा room भी clean हो जाएगा और से clean भी हो गया था जो मैंने गीले कपड़े से clean किया और काफी ज़दा धूल थी room में क्योंकि कई दिनों से मुझे time ही नहीं मिल पा रहा था कि मैं room की अच्छे से cleaning कर लूँ खेर आज थोड़ा सा time लगा करके ना काफी अच्छे से मेरे room की cleaning हो चुकी है सब सामान मैंने ए जाफी है जाफी है एवरिवान कैसे हो आप सब लोग आप सब लोग पहुत अच्छे होंगे एकदम सवस्त होंगे तो अभी सुभा केना साड़ी गारा बजे हैं और मौनिंग निया आज हमारा ब्रेकफ़स्ट हो गया ब्रेकफ़स्ट आप लोग के साथ में मैंने शेयर किया था आज मैंने ब्रेट पकोड़े आलू की स्टफिंग वाले इतने हैवी हो गया ना पता नहीं अभी दुपैर को भूख लगने वाली है या नई और आप लग बताईए कैसे हैं तो एक्चली आज क्या हुआ ना मैंने अपना आज का व्लॉग स्टार्ट किय किचन से आप लोगों से बात भी नहीं कर पाई क्योंकि बहुत जल्द बाजी मैंने ब्रेकफास्ट बनाया था क्योंकि मुझे इतना सारा काम करना था और फिर आशू को थोड़ा सा काम था आज आज आशू ओफिस नहीं गए है आशू को थोड़ा खेत में काम था उस वज मैं ब्रेकफास्स करने के बाद रूम में आ गई हूँ शार में ने ले लिया था तो आज मुझे रूम की न थोड़ी सी गिली डस्टिंग करनी थी क्योंकि डेली डेली आपको पता है कि एमी के साथ एक मिना फैन आउन कर दू बहुत गर्मी हो रही है कि अपने रूम की डेस्टिंग कर लू तो इस वज़े से मैं ने और नहा भी लिया था तो इस वज़े से मैं थोड़ी डस्टिंग कर ली मैं लेगा चलो सफाई हो जाएगी क्योंकि खिड़कियां विगारा देखिए सारा देन खूली रहती है तो बहुत जादा धूल आ ज अटिंग थोड़ी से डिफरेंट तरीके से की है आज पीलो को मैंने खड़ा करके थोड़ा सेट किया है तो इस तरीके से मैंने सैट कर लिया है और रूम हो गया है मेरा बिलकुल नीद यान बिलकुल अच्छे से साफ सुत्रा हो चुका है तो और बहुत दूल चाही हुई मैंने का आતो कुईकि फिर वही है संडे में वैसे बहुत सारे काम हो जाते है और सेटरडे में बहुत सारे काम उजाते हैं क्योंकि आप उसक बाजे कर लेते हैं में यहuiteर आफ दॉट कर लेते हैं आपके साथ डोilesेशका और एक अच्छी सी चीज शेयर करनी है एक्चली कल आशू मेरे लिए कुछ बहुत ही प्यारी सी चीज लेके आए है शेर करूँगी बाद में आप लोग के साथ और यहाँ थोड़े से कपड़े रखे हुए हैं देखिए धुले हुए यह देखिए थोड़े से धुले हुए कपड़े रखे हैं इनकी मुझे तेल लगानी है तो कपड़ों की तैम मैंने लगा ली है और मेरा सारा काम फिनिश हो चुका है तो अब लोग बताईए कैसी हैं अभी फुरसात हो के थोड़ सी देर बाती हूँ फिर उसके बाद नीचे जाओंगी अमी को थोड़ा सा स्टड़ी कराना है नो-नो को थोड़ा सा स्टड़ी कराऊंगी क्योंकि यह शाम के टाइम के अगा बहुत गर्मी सी हो जाती है फिर शाम में एमी को थोड़ा सा अपना रिटन वर्क भी करना होता है तो सोच रही हूँ कि थोड़ा सा स्टड़ी करा लो और अभी freebie हो चुकी हूँ और आज लंच में ना तोरही की सबजी बनाने वाली हूँ तो देखूंगी आप लोग के साथ रेसिपी शेयर करूंगी या नहीं क्योंकि बहुत ही basic सी होती है तोरही की सबजी तो शायद उसकी आज रेसिपी शेयर ना कर सकूँ आप लोग के कि लेकिन कभी-कभी आप लोग समासकते हैं कभी-कभी इसा रहता है कि मेरा व्लॉग बिल्לא शूट किया हूँ रखा रहता है लेकिन उसको मैं एड़िट नहीं कर पाती हूँ बहुत बिजी हो जाती हूँ आप लोग के लिए डेली व्लॉग अप्लोड कर सकूँ अप्लोड कर सकूँ अप्लोड कर सकूँ तो अब यह बज़ रहे हैं शाम के साड़े पांच और सीध हमें मॉर्निंग के पात आप लोग से अब मिल रही हूँ और दुपहर में मैंने आप लोग को बताया था बहुत ही सिंपल सा लंच रूटीन था तो आपके लोग के साथ मैंने रेसिपिया शेयर नहीं की क्योंकि आज बनी थी तो रहे की सबजी और चावल तो भी साड़े पांच का टाइम हो रहा है और मैं रेडी हूँ तो दिखाती अपना ये वाला सूच क्योंकि भी मैंने थोड़ा सा मुझे एक्चली बहुत जरूरी कुछ सामान लेके आना है मार्केट से तो वो मैं लेने के लिए जारी हूँ तो मैंने सचा मैं इवनिंग से अपना व्लोग भी कंटिन्यू कर देती हूँ आप लोग के साथ में क्योंक साथ शेयर करूंगी तो मिलती हूँ मैं आप लोगों से थोड़ से देर में और कैसी लग रही हूँ मुझे जरूर बताना तो मैं जल्दी से मार्केट से होकर क्या आती हूँ फिर मिलती हूँ आप लोगों से तो गाइज अभी जस्ट मैं आ चुकी हूँ यह देखो सामान और आ चुकी हूँ अभी मास्क उतारूंगी क्लोस चेंज करूंगी जो मार्केट पैन के गई थी फिर आप लोगों से मिलती हूँ और कुछ देर में आप लोग को दिखाती हूँ क्या लेकर के आई हूँ वैस मेरे पास रफल थोड़े खतम हो रहे थे तो मैं और नोनो दोनो इस तरह के रफल बहुत जादा यूज करते हैं तो यह मैं लेकर के आई हूँ जो की हैं दो येलो कलर में पपल कलर में पिंक और ग्रीन तो यह रफल मैं लेकर के आई हूँ साथ ही ना आज मुझे एक बहु लगाना बहत पसंद है तो आज मुझे यह गुरी और सोपर्ण करनी थो बहुत के लिए टीज के लिए तो यह पलड़ यह पार बार मार्केट नहीं जाती हूं, तो मैंने सुचा जब आई हूं, तो यह समान लेकर चलूं, और यह देखें यह चूडियां है, यह मैंने दो पेर एरिंग लिए थे, मुझे अच्छे लग रहे थे, तो एक येलो है, और एक पिंक है, तो यह मैं लेकर आई हूं, एक ये मेहंदी की कीप और साथ ही मैंने दो नेल पेंट्स लिये है एक महरून है इक बहुत ही प्यारा साथ ग्रीनिश गोल्डन कलर है दोनों ही बहुत प्यारे है तो दो शेड्ज में ये लेकर के आई हो साथ ही मेरा काजल खताम हो रहा था तो मैं एक Blue Heaven का काजल लेकर के आई हूँ और काफी अच्छा काजल है बुए हेवन का और काफी अफ़र्डेबल है इससे पहले मैंने काजल यूज किया है लेकिन यह भी मुझे अच्छा लगा तो मैं यही लेकर के आई हूँ इस बार और साथ ही मेरी बिंदी भी फिनिश हो रही थी तो मैं छोटे साइज की कलर फूल बिंदी लेकर के आई हूँ क्योंकि डेली डेली में महरून बिंदी लगाती हूँ न तो आ यह चोटू सी शॉपिंग में करके लाई हूँ तो अभी समय हो चुका है दस बजे का और जस्ट अभी हम लोग चट से बाहर से घूम करके आए हैं और यह रहे मेरे शोने काकी गुद नाइट बोल दो सबको गुद नाइट देखो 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 ना रुक देखो ना रुक आप लोग कोई मैं मोटी मोटी सी लग रही हूं क्या गोलु मोलु लग रही हूं तो ग्यार ऐसा होता है अभी कितने दिन रह रहे हैं आम के और अभी 10-15 दिन और रहे हैं हमारे आम के अब देखिए जितना फैट चड़ना है वो तो चड़ेगा क्योंकि आम मेरा बहुत ज आपके मेरे ले कर देखिए थाएं हमें हवा भी लग जाती है तो आजकल तो आम खा रहे हैं और आप लोक से मैं शेयर किया था था ना के आज मेरे कुछ लेकर क्या आए और वो जो चीज एना उससे मुझे इतनी खुशी मिली है और वो एक ऐसी चीज है जो मुझे बहुत भाद़ पसंद है और जिससे मेरा अब आगे आने वाला टाइम जो है ना बहुत अच्छा जाने वाले मुझे इतनी उसकी जरूरती दिखा दो जब माइक क्या रहा है मेरे तो वेट करो आप आपको दिखाती हो आश्यू मेरे लिए कल लेकर क्या लेकर क्या थे एक्चुली फिर क्या है ना आगे फिर कल सेटरड़े है तो सेटरड़े को हम लोग यह चीज नहीं ला सकते थे तो आप लोगो को मैं बैक कैमरा से तो गाइज यह देखिए यह है मेरा गिफ्ट तो कल आशू इसको लेकर के आए थे और मुझे बहुत खुशी है नो दूसरे है लाइ freedom कर सो कल इसको छेड़ना ने इसकी शैटिंस बटा चेड़नीनी ए तो कल आशू मेरे ले ले कर के आए हैं वेषा की सुइन्ग मशीन वैससे तो मेरा मन था कि मैं सिंगर की फैशन मे कर लूं लेmost latch अभी फिलाल मैंने उसको लिया नहीं है अभी फिलाल मैंने ये वाली मशीन ले ली है तो उशा जो है काफी अच्छी कंपनी है बहुत अच्छा ब्रैंड है आपको सिलाई मशीन लेनी हो तो काफी अच्छी रहती है और कल आशू इसको इवनिंग में शाम को आफिस से आते स्टिचिंग करना लेकिन जब से मैं यूट्यूब पे आई हूँ मुझे बिल्कुल समय नहीं मिल पाता है लेकिन मुझे अच्छा लगता है कुर्ती इसकी ऑल्डरेशन देगरा सारी काम में खुद कर लेती हूँ तो फिल्हाल खैर यह चीज मुझे बहुत ज़रोत थी क्योंकि मेरे पार जो मेरी शादी वाली मशीन है वो देरादून रखिए तो दोई वाला जब भी हम लोग आते थे थे थोड़ी प्रॉब्लम होती थी तो फिल्हाल मैंने यह मंग वाली है काफी अच्छी है यह आशु क्या लेकिया मेरे लिए तो मैंने आप लोग के साथ शेयर तो किया था तो अच्छा लगता है मुझे एक्चली मेरा किया ना के छोटे मुटे स्टिचिंग के काम हूँ जिसे कुछ फट गया है उदर गया है तो देखिए हर चीज के लिए मार्किट तो नहीं जा सकत कर लूँगी तो यह मैंने वंगवाई थी बहुत अच्छा लगा आशु बहुत अच्छी सी लेकर के आए है और यह मैंने ना उशा के लिए मैंने कोई भी फिर लोकल ब्रैंड की लेकर ना फिर वो जल्दी खराब हो जाती और इसकी फिर सर्विसिंग अराम से हो जाती है तो यह रहा मेरा के बताना कैसा लगा तो इसी के साथ ना आज का यह व्लोग भी एंड करते हैं चोटू सा और आज पता नहीं मुझे मैंने व्लोग स्टार्ट किया कोई रेसिपी आप लोग के साथ शेयर नहीं की क्योंकि कुछ भी ऐसा स्पेशल ली था आज के दिन में ख क्योंकि यह सिंपल सा खाना बना सुबे से शाम तक मॉर्निंग में में जो सबजी बनी थी वही हमने रात पे खाई है इसलिए को स्पेशल लीदा शेयर करने के लिए फिर भी मैंने सोचा कि आज व्लोग शूट करती हूँ छोटा मोटा और आप लोग के साथ शेयर करती हू चैनल को सबस्क्राइब कीजिएगा तब तक के लिए बाबाई और टेक एर बाई